नमस्कार, मैं हूं मनविंदर। MBNNetwork पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। Arvind Kejriwal जेल में कैदियों के लिए कितनी बड़ी समस्या बन गए हैं। एक मिनट, आप चौंक गए ना, लेकिन सही सुना है आपने। Arvind Kejriwal जेल में कैदियों के लिए इतनी बड़ी मुसीबत बन गए हैं, इतनी बड़ी मुसीबत बन गए हैं, इतनी बड़ी मुसीबत बन गए हैं कि ये मामला पूरा गंभीर हो गया है और पूरा मामला supreme court पहुंच गया है। Arvind Kejriwal तो जेल में है, लेकिन sanjaysingh को क्या हो गया है? sanjaysingh जेल जाने के लिए हाईकोर्ट जा पहुंचे हैं। आखिर अचानक से sanjaysingh तो जमानत पे बाहर है ना, फिर भी जेल जाने के लिए क्यों बेकरार हो रहे हैं? इन्हीं सब मुद्दों पे बात होगी दोस्तों। सारी जानकारी बेहद दिलचस्प है। आगे बढ़ने से पहले आपसे मेरा वही निवेदन है, वही विनम्र आग्रह है, चैनल को subscribe कर लीजिए, कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक ज़रूर कीजिए, comment भी कीजिए और सभी राष्ट्रवादी नेशनलिस्ट चैनल के प्रति अपना स्नेह सपोर्ट बनाए रखिए। तो Arvind Kejriwal इस समय जेल में है, आप सब जानते हैं, लेकिन जेल से बाहर आने के लिए उनकी फ़ाइल को, जमानत वाली फ़ाइल को इधर से उधर घुमाया जा रहा है, उधर से इधर घुमाया जा रहा है। लेकिन ऐसा क्या हो गया कि केजरीवाल कैदियों को परेशान कर रहे हैं? कैदियों की आज़ादी पर Arvind Kejriwal भारी पड़ रहे हैं। इसे इस तरीके से समझिए कि जब इंसान अपनी कुर्सी से चिपक जाता है, जब उसकी भूख सत्ता के लिए इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है, उसे सत्ता के सिवा कुछ सूझता नहीं है, तो फिर ऐसी ही स्थिति बनती है। Arvind Kejriwal as you know 21 मार्च को गिरफ्तार हुए थे, तब से लगातार वो जेल में है। केवल 21 दिन के लिए चुनाव प्रचार के लिए बाहर आए थे और फिर उन्होंने सरेंडर कर दिया था ठीक 21 दिन के बाद। तो अब सरकार के काफ़ी सारे काम प्रभावित हो रहे हैं, क्योंकि उन्होंने इस्तीफा तो दिया नहीं है ताकि उस उनके काम को कोई दूसरा व्यक्ति ऑफिशिएट कर सके। ऐसी उन्होंने इच्छा व्यक्त नहीं की, ना उनके ऐसी नैतिकता उनके दिल में है कि मैं जेल जा रहा हूँ, मैं दिल्ली का मुख्यमंत्री हूँ, मुझे रिज़ाइन करना चाहिए। वैसे उन्हें पता नहीं है क्या, जेल जाने से पहले उन्होंने सत्येंद्र जैन का इस्तीफा लिया, उन्होंने मनीष सिसोदिया का इस्तीफा लिया, तो अपना इस्तीफा उन्होंने क्यों नहीं दिया? सोचने की बात है ना। Arvind Kejriwal के जेल में होने की वजह से अब आप देखिए कैदियों की रिहाई पर बहुत बड़ा असर पड़ रहा है। आपको सुनकर थोड़ा अजीब लग रहा होगा, लग रहा है ना कि ऐसा कैसे हो सकता है, लेकिन ऐसा हो रहा है। और अगर आपके दिमाग में ये सवाल उठ रहा है तो मैं आपको बता दूं कि ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। ये मामला इतना गंभीर हो गया है। सुप्रीम कोर्ट ने ये सवाल उठाया है और पूछा है कि क्या ऐसा नियम है कि जेल में रहने के चलते सीएम सजा में छूट वाली फाइलों पर साइन नहीं कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने ये सवाल एक कैदी की याचिका के सुनवाई के दौरान किया है। आप इसको आसान भाषा में इस तरीके से समझिए कि एक कैदी ने अपनी फरियाद लगाई कि उनकी रिहाई केवल इसलिए नहीं हो पा रही है क्योंकि उस पर Arvind Kejriwal के हस्ताक्षर नहीं हो पा रहे हैं। अब Arvind Kejriwal कैसे उस पर हस्ताक्षर करें, वो तो खुद जेल में है। You got my point. तो जो व्यक्ति खुद जेल में है, ही इज नॉट इंटाइटल ना कि वो किसी फाइल पर साइन करे। और अगर Arvind Kejriwal ने अपना रेजिग्नेशन दे दिया होता तो वो व्यक्ति जो उनके काम को अफिशिएट कर रहा होता वो उस फाइल पे साइन कर सकता था। हरप्रीत सिंह नाम के एक कैदी की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट की ओर से ये टिप्पणी शुक्रवार को आई है। इस कैदी की रिहाई की मांग वाली अर्जी मुख्यमंत्री के साइन ना होने के चलते लंबे अरसे से पेंडेंसी में चल रही है और मामला इतना गंभीर हो गया। ऑब्वियसली जब Arvind Kejriwal जेल से निकलने के लिए इतने बेताब हैं, अपनी जमानत को लेकर के इधर उधर घूम रहे हैं, उनकी फ़ाइल कई दिन से रोटेट हो रही है, लेकिन वो आज़ाद नहीं हो पा रहे हैं। हालांकि उनको ये आज़ादी जमानत पर ही मिलनी है, फिर भी वो अपनी आज़ादी के लिए, अपने जेल से बाहर आने के लिए तड़प रहे हैं। तो ये जो हरप्रीत सिंह है, क्या इसको ऐसा फील नहीं हो रहा होगा? लेकिन उसमें वही मुख्यमंत्री यानी कि Arvind Kejriwal ने अड़ंगा लगाया हुआ है क्योंकि वो खुद जेल में है। अब ये मामला जब गंभीर हो गया और मामला जब सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुका है तो सुप्रीम कोर्ट ने additional solicitor general Aishwarya Bhati से ये सवाल किया कि क्या इन फाइल पर साइन करने से रोक है?
अब अगर सुप्रीम कोर्ट ये सवाल कर रहा है एडिशनल सॉलिसिटर जनरल से, तो ये भी अपने आप में एक अजीब सवाल है। रादर I should say कि ये मजाक है, क्योंकि नियम कानून कायदे सुप्रीम कोर्ट से ज़्यादा कौन समझ सकता है। अब ये सवाल किया है तो उनको जवाब भी मिल गया। इसके जवाब में भाटी ने कहा कि ऐसी स्थिति पहले कभी बनी ही नहीं। इसका मतलब ये हुआ कि ऐसा बेशरम, नैतिकता विहीन व्यक्ति कभी जेल नहीं गया होगा ना, कोई ऐसा मुख्यमंत्री होगा ही नहीं। अब तक आपने जिसको भी देखा, मतलब लालू प्रसाद यादव, आपके हेमंत सोरेन, जितने भी मुख्यमंत्री जेल गए उन्होंने सबसे पहले अपना रिज़ाइन दिया। लेकिन Arvind Kejriwal के सारे काम अनोखे होते हैं, उनके भ्रष्टाचार अनोखे हैं, उनके घोटाले अनोखे हैं। अब आप देखिए, ये जो हरप्रीत सिंह है, ये भी Arvind Kejriwal की तरह जेल से बाहर आने के लिए तड़प रहे हैं, लेकिन क्या करें, दोनों की तड़प बराबर है, तो दोनों ही एक दूसरे के बाहर नहीं निकलने के लिए दोषी हैं। Arvind Kejriwal नहीं, लेकिन Arvind Kejriwal हरप्रीत सिंह के लिए तो दोषी है ना, क्योंकि उनकी फ़ाइल पर साइन उन्हीं को करने हैं। तो जब ये सवाल उठा कि ऐसी स्थिति तो उन्होंने बता दिया कि कभी बनी नहीं, लेकिन वो इस मामले में निर्देश लेकर के कोर्ट को अवगत ज़रूर करा देंगी। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये मामला केवल एक केस तक सीमित नहीं है, अब धीरे-धीरे और भी केसेस जुड़ते चले जाएंगे, दूसरे मामलों में भी ऐसे सवाल खड़े हो सकते हैं। इस पर अपना रुख स्पष्ट करें। अब यहाँ रोक करके मैं आप ही से ये पूछती हूँ कि सुप्रीम कोर्ट को ये पता है कि अब ऐसी फाइलें आनी शुरू हो जाएंगी, ऐसे याचिकाएं आनी उनके सामने शुरू हो जाएंगी, क्योंकि देखिए 21 मार्च से Arvind Kejriwal जेल में हैं और अब जेल से रिहाई का वक्त कुछ लोगों का हो रहा होगा, लेकिन जब तक Arvind Kejriwal उस पर सिग्नेचर नहीं करेंगे कैदी की फ़ाइल पर, वो रिलीज़ नहीं हो सकता। अब ये रूल है तो है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इस पर अपना रुख स्पष्ट करें, लोगों की व्यक्तिगत आज़ादी से जुड़े मामलों को लंबित नहीं रखा जा सकता। और अब मैं आपको ये भी बता दूं, इसकी अगली सुनवाई जो है वो ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर को होगी। लेकिन ये जो सुप्रीम कोर्ट आजकल आज़ादी की बात बहुत कर रहा है, ये अच्छी बात भी है, लेकिन फिर सुप्रीम कोर्ट को ये भी पता होना चाहिए कि आज़ादी सबकी है, तो इससे जुड़े हुए जो नियम कानून हैं वो भी उन्हें पता होने चाहिए। हालांकि देखिए, अपने देश में हमारी जो जुडिशरी है उस पर कोई सवाल, कोई इफ़ एंड बट लगाने की कभी भी किसी को इजाज़त नहीं होती है। लेकिन बाय द वे ही मैं ये बात कह रही हूँ कि सुप्रीम कोर्ट को तो सारे नियम पता होंगे ना। उन्हें ये भी पता है कि Arvind Kejriwal जेल में है। उन्हें ये भी पता है कि उन्हीं की जमानत की दो-दो अर्जियाँ सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। सुप्रीम कोर्ट ने शराब घोटाले में जमानत के अनुरोध और cbi द्वारा दी गई जान गिरफ्तारी को चुनौती देने वाली मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal की याचिकाओं पर अपना, आपको पता ही है कि आदेश सुरक्षित रखा हुआ है। तो ऑब्वियसली कोर्ट जानता है, कोर्ट जानता है कि अभी इसमें कितनी देर लगनी है, ये भी उन्हें पता है। केजरीवाल ने दिल्ली हाई कोर्ट से जमानत से इनकार किए जाने और cbi द्वारा उन्हें गिरफ्तार किए जाने की को भी चुनौती दी है। तो दो अलग-अलग याचिकाएं होगी, लेकिन यहाँ बात हो रही है कैदी की आज़ादी की, लेकिन यहाँ बात हो रही है ऑब्वियसली Arvind Kejriwal की भी आज़ादी की। अब उस हरप्रीत ने तो पता नहीं क्या किया हुआ, लेकिन Arvind Kejriwal का तो सबको पता है कि उन्होंने क्या-क्या घोटाले किए हुए हैं। कम से कम उन पर दो दर्जन से ज़्यादा केसेस चल रहे हैं। इसीलिए तो वो चिल्ला रहे थे कि मेरे वकील मुझसे आकर के चार दिन मिले। खैर, उनको ये इजाज़त भी मिल गई। अब जेल से जुड़ा हुआ एक और भी बात समझ लीजिए। ये इसलिए बता रही हूँ क्योंकि मतलब आई इसलिए आपको बता रही हूँ, आपको पता होना चाहिए कि अगर कोई व्यक्ति जेल में बंद है और उसकी अननेचुरल डेथ हो जाती है, ऐसी स्थिति में दिल्ली सरकार ने मुआवजा नीति का ऐलान किया है। अब Arvind Kejriwal तो जेल में है, लेकिन उनकी गैर मौजूदगी में जो गृह मंत्री हैं दिल्ली के, उन्होंने ये ऐलान किया है। इस नीति के तहत मरने वाले कैदी के कानूनी वारिस को साढ़े सात साढ़े सात लाख रुपए का मुआवजा दिया जाएगा। और बहुत खास बात यह है कि इस नीति के प्रावधानों में ये भी साफ लिखा है कि अपनी ड्यूटी में लापरवाही बरतने वाले जेल अधिकारियों की सैलरी से इस मुआवजे को ले लिया जाएगा, अगर इसमें ज़रा भी ढील बरती गई तो। केजरीवाल सरकार ने ये प्रस्ताव दिल्ली के उपराज्यपाल वी के सक्सेना को भेज दिया है। इस पर अभी उनकी मंजूरी बाकी है, लेकिन अगर ऐसा हो गया तो फिर दिल्ली के कैदियों के तो I am sorry to से, जो उनके परिजन होंगे उनको थोड़ा रिलीफ मिलेगा। देखिए, जो कैदी होगा वो तो नहीं रहा, लेकिन हाँ, जो उनका इंतज़ार कर रहे थे कि हमारा परिजन जेल में है, आएगा, उनको एक आर्थिक मदद तो हो ही जाएगी ना। तो दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal इस समय चूंकि शराब नीति में जेल में है, तिहाड़ में बंद है, तो उनकी सरकार में गृह विभाग देख रहे मंत्री कैलाश गहलोत ने इस नई नीति का ऐलान किया है। और सरकार ने जेलों में बंद कैदियों की अस्वाभाविक मौत होने पर उनके परिजनों या जो उनके कानूनी वारिस हैं उनको ये साढ़े सात लाख रुपए का मुआवजा देने का फैसला किया है। अब अगर इसको उपराज्यपाल मंजूरी दे देते हैं तो फिर ये ओके हो जाएगा। अच्छा, ये निर्णय जेल प्रणाली के भीतर न्याय और जिम्मेदारी सुनिश्चित करने के लिए बनाई गई नीति का एक हिस्सा है। इस नीति में दोषी जेल अधिकारियों के वेतन से मुआवजे की वसूली का भी प्रावधान है। उन सभी कैदियों के परिवारों को इससे मदद हो जाएगी। उस तरीके से अगर देखा जाए तो ये एक ऐतिहासिक कदम है। अब बहुत सारे ऐसे you know कई बार तो लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, कई बार कुछ लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं, लॉट ऑफ रीजंस, मतलब अननेचुरल डेथ के। ऐसी स्थितियों में उनके परिजनों के लिए ये मुआवजा राशि बहुत ही इम्पोर्टेंट है, उनको एक आर्थिक मदद मिलेगी। अब चूंकि सारी बात जेल की हो रही है तो ज़रा sanjaysingh की फरियाद को भी समझ लेते हैं। sanjaysingh तो अभी जमानत पर जेल से बाहर आए हैं ना, लेकिन उन्हें जेल जाने की इतनी जल्दी हो रही है। वो जेल पहुंचते हैं लेकिन उन्हें वहां से भगा दिया जाता है, लेकिन वो कह रहे हैं कि उन्हें जेल जाना है। जेल जाने के लिए वो हाई कोर्ट का रुख करते हैं। दरअसल सच तो ये है कि वो केजरीवाल से मिलने के लिए जेल गए थे, लेकिन वहाँ तिहाड़ के जेल प्रशासन ने उनको केजरीवाल से मुलाकात नहीं करने दी। अब नहीं करने दी, उन्होंने कोई सही प्रोसीजर अडॉप्ट नहीं किया होगा, इसलिए नहीं करने दी गई होगी मुलाकात, वरना तो मुलाकात देखिए सभी की हुई है, आतिशी मार्लेना की हुई है, सुनीता केजरीवाल तो खैर उस लिस्ट में है जो लोग उनसे मिल सकते हैं, लेकिन भगवंत मान मिलते हैं तो sanjaysingh को क्यों नहीं मिलने दिया गया और sanjaysingh ही क्यों इतने उतावले हो रहे हैं केजरीवाल से मिलने की, ये भी एक सवाल है ना। तो sanjaysingh की याचिका, चूंकि ये हाई कोर्ट चले गए हैं तो उनकी याचिका पर जो है हाई कोर्ट ने तिहाड़ जेल से जवाब मांग लिया है। अब देखिए कितने सारे केसेस तो ऑलरेडी हैं, ऐसे ही तो वहाँ केसेस के अंबार लगे हुए हैं। अब सोमवार को इस पे सुनवाई होगी। sanjaysingh ने आम आदमी पार्टी के और राष्ट्रीय संयोजक Arvind Kejriwal से मुलाकात ऐसे समय में करने की सोची, इजाज़त मांगी जब पार्टी कांग्रेस से हरियाणा में गठबंधन को लेकर के विचार कर रही है। आप जानते हैं ना कि हरियाणा में भी चुनाव है और जम्मू कश्मीर में भी चुनाव होने जा रहे हैं, लेकिन हरियाणा में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी मिलकर के चुनाव लड़ने की सोच रहे हैं। हालांकि अभी इस पे कोई आ, नीति नहीं बनी है, सीट शेयरिंग अभी सामने नहीं आई है। इस समय हरियाणा में चुनाव को लेकर सरगर्मियां बढ़ी हुई हैं। सुनीता केजरीवाल जाती हैं वहाँ, लेकिन you know वो एक ही लाइन के आगे आज तक बढ़ नहीं पाई। वो केवल एक ही बात कहती हैं कि मेरे पति को बेवजह जेल में डाला हुआ है, मेरे पति को प्रधानमंत्री ने जेल में डाला हुआ है। इससे आगे वो नहीं बढ़ पाती हैं। लेकिन अब चूंकि sanjaysingh ये कह रहे हैं कि उनकी प्रायोरिटी है, उनकी प्राथमिकता है कि उन्हें बीजेपी को हराना है, इसलिए वो कुछ भी गठबंधन, किसी से भी गठबंधन कर लेंगे। हालांकि आपको याद होगा यही केजरीवाल हैं जिन्होंने ये कहा था कि मैं अपने बच्चों की कसम खाता हूं कि कांग्रेस और बीजेपी से कभी गठबंधन नहीं करूंगा। लेकिन राजनीति में कहते हैं ना कि कस्में, वादे कोई मायने नहीं रखते हैं। अब ये सब चीज़ें जो आप देख रहे हैं ये उन्हीं का नतीजा है। और आधिकारिक तौर पे हरियाणा के प्रभारी और प्रदेश अध्यक्ष जो है आगे की बातचीत कर रहे हैं, लेकिन what I think sanjaysingh इसीलिए मिलना चाह रहे होंगे। कांग्रेस की कुल 90 सीटों में से आम आदमी पार्टी को 7 सीटें ही मिल सकती हैं, ऐसी बातें आ रही हैं। देखिए, बात हो रही थी Arvind Kejriwal कैदियों को परेशान कर रहे हैं और अब बात खत्म होने जा रही है हरियाणा की 90 सीटों पर। लेकिन अब अगर केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल जो उन्हें रिप्रेजेंट कर रही हैं, अगर वो ठीक से चीज़ों को हैंडल कर पाती तो बात इतनी नहीं बिगड़ती, sanjaysingh को जेल नहीं जाना पड़ता। अब जेल में है 21 मार्च से Arvind Kejriwal, उन्हें सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिल चुकी है, लेकिन अभी वो cbi की गिरफ्तारी में है और दो-दो केसों को वो फेस कर रहे हैं। 26 जून को वो तिहाड़ जेल पहुंच गए थे। 26 जून को I am sorry cbi ने उन्हें गिरफ्तार किया था और cbi की गिरफ्तारी और जमानत के लिए उन्होंने हाई कोर्ट से झटका मिलने के बाद सुप्रीम कोर्ट की तरफ रुख किया था।
अब आप देखिए, इसमें कैदी भी परेशान हैं। इस समय Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी से आम आदमी पार्टी के लोग भी परेशान हैं और Arvind Kejriwal भी परेशान हैं। Arvind Kejriwal इसलिए परेशान हैं कि वो जेल से बाहर निकलने के लिए तड़प रहे हैं, लेकिन जमानत का कोई हिसाब नहीं बैठ रहा। डिसीजन हो गया है लेकिन अभी बताया नहीं गया है उस डिसीजन में क्या है। उसमें एक दो तीन चार दिन कितने दिन लगते हैं, नोबडी नोस। एंड कैदी परेशान है कि उनकी फ़ाइल पे साइन नहीं हो रहे हैं। आम आदमी पार्टी के लोग इसलिए परेशान हैं कि जो दिशा निर्देश केजरीवाल को देने हैं वो मिल नहीं पा रहे हैं। अब जेल में अगर किसी से मिलना है तो वो अकॉर्डिंग टू रूल्स मिलना होगा ना। तो दोस्तों, थोड़ी सी वीडियो लंबी हो गई है, मुझे आप क्षमा करें इसके लिए। मैं कोशिश करती हूँ कि छोटी वीडियो बनाऊँ, तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये कंटेंट आपको कैसा लगा और वीडियो को अपने दोस्तों में आप शेयर भी कर सकते हैं। देखिए, बेल आइकन जो है उसे ज़रूर हिट कर दीजिएगा ताकि मेरे सभी जो कंटेंट है आप तक समय से पहुंच सके। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही। आप अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।